तो चलिए दोस्तों, आज हम जानेंगे कि हमारा जो कि न्यू वैकेंसी आ चुका है और काफ़ी दिन से आप लोग वेट कर रहे थे और काफ़ी दिन से ये बार बार आप कमेंट कर रहे थे कि हमारा कब से न्यू वैकेंसी आएगा, कब तक। तो आपको फाइनली आज बताना चाहता हूँ कि न्यू वैकेंसी आ चुका है, जो कि आज ही इसे रक्षाबंधन की तरफ से शुभ अवसर पर इससे वैकेंसी को जारी किया गया है, इसे आपको वैसे वैकेंसी को जो कि दे दिया गया है। कर दिया है, देख सकते हैं केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती का जो कि ये नोटिस जारी कर दिया गया, वैकेंसी को जारी भी कर दिया गया है। कब तक ये वैकेंसी जो कि भरा जाएगा, इसका क्या डेट है, क्या लास्ट डेट है और इसके बारे में कितनी पद हैं, कितनी वैकेंसी है, क्या इसकी योग्यता है और क्या इसकी हाइट, क्या दौड़, सारा चीज़ इस वीडियो में हम आपको क्लियर करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं, पहले नंबर आपको हेडिंग में दिखाते हैं, मध्य अथी केंद्रीय चयन परिषद भर्ती, सरदार पटेल भवन, छठा ताला, ब्लॉक 226, जवाहरलाल नेहरू मार्ग, पटना। उसके बाद आपको वेबसाइट पर आप देख सकते हैं, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंध विभाग में मद्य निषेध सिपाही के रिक्त पद पर भारतीय उम्मीदवारों की सीधी नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त की अंतिम तिथि तेरह नौ दो हज़ार बाईस का इसका अंतिम तिथि है। तो हमने आपको बताया कि इसका मद्य निषेध पहले भी ये वैकेंसी आ चुका था, काफ़ी मात्रा में आया था और काफ़ी लोगों ने इसका लाभ उठाया, काफ़ी लोगों ने इसका एग्ज़ाम दिया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फिर से मद्य निषेध का आपको वैकेंसी जारी कर दिया गया है और इससे आपको बहुत ज़्यादा वैकेंसी आने वाले हैं। तो आप इस पहले देखिए और इसके बारे में पहले जानिए। तो मद्य निषेध के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मद्य निषेध जो कि वैकेंसी को जारी कर दिया गया है, इसका लास्ट डेट है जो कि तेरह तेरह नौ दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट है। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंध विभाग में मद्य निषेध सिपाही पद वेबसाइट बेला सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन हज़ार जो कि रिक्तियों की संख्या। बस एक ही इसमें गलती है और एक ही हमको खराब लगा, आपको भी थोड़ा सा अचंभों की बात हो जाएगा कि इसकी जो वैकेंसी है कितनी पदों पर आई है, तो केवल आपको छिहत्तर ही आया है। इस बात को सोचने पर मजबूर कर दे रहा है ये वैकेंसी, जो कि कभी छिहत्तर आज तक ले कोई वैकेंसी ही नहीं आ पाया, जो कि इसको मद्य निषेध को केवल छिहत्तर ही वैकेंसी है। तो आप जान गए केवल छिहत्तर है। तो छोड़िए, ये तो हम इसके बारे में बाद में बात करते हैं, चर्चा करते हैं। चलिए और आगे हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो छिहत्तर है। उसके बाद इन पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार बाईस का इसका विज्ञापन संख्या है, यह जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया दिनांक तेरह आठ दो हज़ार बाईस से प्रभाव होगी। यानी हम आपको बोला था कि तेरह नौ दो हज़ार बाईस को, यानी एक महीना ये चलने वाली है वैकेंसी, यानी आपको पूरे एक महीने तक ये आप एक महीने तक भर सकते हैं, एक महीने तक आपको टाइम दिया जा रहा है। तो तेरह आठ दो हज़ार बाईस के तो आज हो गई ग्यारह तारीख, बारह तेरह, यानी तेरह तारीख से ये वैकेंसी भरना स्टार्ट हो जाएगा, चालू हो जाएगा, इसको प्रक्रिया को चालू कर दिया जाएगा। तो आप इसे आप फॉर्म को भर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं।
इसको एक महीना के लिए टाइम दिया जा रहा है। मद्य निषेध उत्पाद विभाग निबंध विभाग में मद्य निषेध सिपाही पद एवं चयन नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा विहित प्रवाहन मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंध विभाग बिहार सरकार पटना, जो कि आपको मिल जाती है। तो इसके बारे में हम तो और जान लेते हैं आगे। आ, उसके बाद ये कह रहा है अभ्यर्थी की शैक्षिक योग्यता और मद्य निषेध सिपाही पद के लिए निश्चित आहार दिनांक एक एक दो एक एक दो हज़ार बाईस तक इंटरमीडिएट टेंथ प्लस टू उत्तरीय अथवा राज्य सरकार के शास्त्र अंग्रेजी। यानी अगर आप एक एक दो हज़ार बाईस तक इंटर पास कर गए हैं, टेंथ प्लस टू को इंटर कहा जाता है, बहुत लोग कन्फ्यूजन में हो जाते हैं, तो आप इंटर पास कर गए हैं तो आपको फाइनली मैं बताना चाहता हूं कि अगर मार्कशीट आ गया है तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद आ, आगे देख लेते हैं, आर्थिक की उम्र की अभ्यर्थी की उम्र की दिनांक एक एक दो हज़ार बाईस को मैट्रिक अथवा समक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार निम्न होगी। यानी एक एक दो हज़ार बाईस तक आपका मैट्रिक का मार्कशीट आ जाना चाहिए, इस इतना तक आपको होना चाहिए। उसके बाद आप क्या कहते हैं, एज की बात रह गई। एज के हमको क्या रहा है, देखिए सामान्य अनारक्षित वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष और अधिकतम उम्र पच्चीस पच्चीस वर्ष चाहिए। यानी आपको अठारह से पच्चीस वर्ष तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। उसके बाद पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कोटि को पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष और अधिकतम उम्र सत्ताईस वर्ष। यानी आपको हर कैटेगरी बाई कैटेगरी दिया है, आपको जो भी आप आते हैं O B C E W S में, ये सारे आपको हर अलग अलग दे दिया है। एस सी एस टी में जो भी आते हैं तो आपको ये दे दिया है। उसके बाद आप आते हैं हाँ, और यहाँ हम आ जाते हैं, देख लेते हैं। तो हमने उम्र तो देख लिया। बिहार के वैसे सरकारी से, सेवकों को उचित वेतन की सेवाओं स्वर्ग के जाने की लिए प्राकृतिक परीक्षाओं में भाग लेने के हेतु अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष की। अगर आप पहले से विभाग में काम कर चुके हैं, कर रहे हैं, तो आपको पाँच वर्ष तक छूट दे दिया जाएगा। आगे की ओर हम जान लेते हैं। तो आपको ये मैट्रिक लेवल पर इसका जो कि एग्ज़ाम लिया जाएगा, आपको मैट्रिक का सारा क्वेश्चन उसमें रहेगा, आपको उत्तर देना है। आप देख सकते हैं, अभ्यर्थी की उम्र की गणना मैट्रिक अथवा समक्ष परीक्षा के प्रमाण पत्र अंकित जन्म तिथि के आधार पर की जाएगी। आपको फॉर्म फिलअप करते समय आपको ध्यान रहे, जन्म तिथि आपको सबसे जो कि अच्छी होनी चाहिए, उसमें जन्म तिथि में कोई भी गलत आपको त्रुटि नहीं, अगर कोई भी त्रुटि पाई जाती है तो आपको आगे चल के बहुत सारे दिक्कत की सामना करनी पड़ेगी।
इसके बाद हम और जान लेते हैं। और हम इधर आते हैं तो आपको ये हाइट हो गया। तो हाइट आपको देखिए सेंटीमीटर ये आपको चेस्ट हो गया, बिना फुलाए इक्कीस थी इक्यासी फुलाकर आपको छियासी चाहिए। तो सारा वही है, आपको इसमें कोई बदलाव बदलाव नहीं हुआ है। और इसके बारे में हम और कुछ जान लेते हैं। इसकी क्या विषय में यानी टेंथ प्लस इसकी टेंथ पर एग्ज़ाम ली जाएगी, यानी टेंथ सॉरी टेंथ पर आपको लेवल पर क्वेश्चन आएगा। और इसका इंटर पर एग्ज़ाम लिया जाएगा टेंथ प्लस टू पर, और दसवीं पर आपको जो कि क्वेश्चन आएगा। कक्षा मैट्रिक अथवा समक्ष स्तर पर होगा। लिखित परीक्षा में हिंदी आपको मिलेगा, क्या कौन कौन इसमें आपको मिक्स मिलेगा। विषय में कौन कौन सी विषय में आपको आएगी, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, समाज, सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, विज्ञान, भौतिकी, रसायन शास्त्र, परमाणु अब विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, इस सब आपको विषय जो कि इसमें दिया जाएगा। लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत के कम अंक प्राप्त करने वाले आर्थिक अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित कर दिए जाएंगे। आ, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि
अच्छा लड़की
घंटा एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद आपको सौ नंबर का ये क्वेश्चन रहेगा। आप देख सकते हैं इसकी कितनी आपकी आ, क्या कहता है आ, आपकी दौड़ में कितनी नंबर मिलेगी। तो आप अगर पाँच मिनट में पाँच मिनट से कम यानी चार उनसठ में अगर आप आ जाते हैं, दौड़ जाते हैं तो आपको पचास अंक पूरे मिलेंगे। पाँच मिनट से पाँच बीस सेकेंड तक चालीस अंक, पाँच मिनट बीस सेकेंड से अधिक एवं पाँच मिनट पाँच तक ये सब आपको करना होगा। तो इसमें आपको नंबर के ऊपर है, सारा चीज़ वही है। तो आपको हमने सारा चीज़ तो इसमें आपको जानकारी दे दिया। तो ये मद्य निषेध की वैकेंसी है जो कि कल ना परसों से आपको भराने स्टार्ट हो जाएगा। इसका हाँ इसका शुल्क कितना है, इसका जो कि फॉर्म का शुल्क ये आपको देना होगा छः सौ पचहत्तर रुपये। इसकी जो कि शुल्क बहुत ज़्यादा है, तो कम वैकेंसी है, इसका जो कि शुल्क ज़्यादा है, छः सौ पचहत्तर रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा, जो कि सरकारी चालान जो कटता है। इस तरह के अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो एक सौ अस्सी रुपये आपको, एक सौ अस्सी रुपये आपको देना होगा। और हम सारा चीज़ तो आपको जानकारी दे दिए। तो आपका ये बताना चाहूँगा कि मद्य निषेध का वैकेंसी जो कि अब तेरह तारीख से आप इसे भर सकते हैं। तो हमारी पूरी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।